हलों कि ची खीष क्लास आज हम आपकी काउंट की अप्डों टिप्स बूख का व्रक्त स्थार्ट कर रहे हैं तो जल्दी से आप अपनी बउक्स ऊपन करेंगों लाइक एज ओन यूर स्क्रीन यू कैन सी आपकी काउंट ओन टिप्स बुक आपकी स्क्रीन पे है ये बुक्स अपनी ओपन करेंगे और अपनी पैंसल साथ में लेंगे आप लोगों की नाव यूगीची क्लास आप स्क्रीन पे जैसा कि देख पा रहे हैं ओड एंड इवन नंबर्स क्या होते हैं आपके नाव ओड एंड इवन नंबर्स हमारे होते क्या है पहले हम उसके बारे में बात करते हैं जैसे हमारा 1, 3, 5, 7 और 9 जो हमारे डिजट्स 2 से डिवाइड नहीं होते हैं उनको कहा जाता है बचे और नंबर्स ठीक है और जो हमारे टू के टेबल में जो हमारे डिजट्स 2, 4, 6, 8 और 10 जो हमारे words जो हैं लिजिट्स होंगी two से divide हो जाएंगी उनको कहा जाता है even numbers ओकी नाउं आपके सामने एक flower बना हुआ है तो यहां question हमें क्या दिया है इसने कि जो हमारे even numbers है उनको हमें क्या करना है green से green color उसके अंदर fill करना है मैंने circle किया है आप इनके अंदर green color पूरा fill कर देंगे और जो odd numbers है हमारे उनको क्या करना है pink color से उनको circle करना circle नहीं आप पूरा color करना है इस पूरे flower को ठीक है मैंने यहां सरफ circle करके दिखाया है आपको आपको यह पूरा क्या करना है color करना है green as you can see on your screens आपको यह क्या करना है figure आपके सामने show हो रही है आपको यह बताना है कि यह आपका odd है कि even है जैसे आपके fish है तो fish को count करो 1,2,3 आपके 3 number जो है आपका odd है तो मैंने odd के आगे trick किया अब नीचे हमारी aeroplane कितनी है 2 है तो 2 मेरा क्या है even number है तो even number हमारा क्या हो गया हम even number के आगे trick कर देगे इस तरीके से हम इसको complete and now smallest and largest number आपको पता है कैसे करना है हमने smallest number और greatest number तो यहाँ आपके screen पे लिखा हुआ है आपको color करना है the smallest number को brown से color करना है and largest number को violet से जैसा मैंने आपको screen पे इस उपर वाली line में boxes में सबसे छोटा हमारा 4 number है तो 4 को हम brown color से color करेंगे जैसा मैंने किया है अब इसे complete करेंगे and largest number इन सभी में हमारा 20 है तो हम 20 को violet color से complete करेंगे and इसी तरीके से नीचे हमारा एक box की line एक और है आप इसको complete करेंगे and नीचे देखिए largest number को tick करना है smallest number को cross करना है आप नीचे भी जो आपका दे रखा है न caterpillars आप इसको भी इस तरीके से complete करेंगे 2 मेने आपको करके दिखाए है और बाकी आप खुद से complete करेंगे fine and यहाँ पर भी आपको greater number मैं आपको सब बता चुकी हूँ जो जादा होता है उसकी तरफ हमारा greater वाला खुला होता है open मू होता है उसका arrow का और जो छोटा होता है उसके वहाँ पर cross क्या होता है बांद होती है arrow और equal के साथ में हम equal का mark करते हैं as I told you now आपको smallest number पर cross करना है encircle करना आपको smallest number को और largest number जो है उसको आपको cross करना है मैंने आपको कुछ यहाँ करके दिखाया है color और circle तो cross करेंगे आपको circle आप करेंगे जैसे मैंने आपको screen पे show किया fine and यहाँ पर भी आपको greater or less than and equal to मैं clear कर चुकी हूँ कुछ मैंने आपको examples complete की है आप इने complete करेंगे fine